नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आप देख रहे हैं next nine spiritual. तो ज्येष्ठ माह की कालाष्टमी दो जून यानी कि बुधवार को पड़ रही है। हिंदू पंचांग के मुताबिक हर माह में कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को कालाष्टमी मनाई जाती है। इस दिन भगवान भोलेनाथ के रुद्र रूप काल भैरव की पूजा अर्चना की जाती है। इसके साथ ही व्रत भी रखा जाता है। मान्यताओं के अनुसार कालाष्टमी के दिन भगवान भैरव की आराधना करने से व्यक्ति भयमुक्त हो जाता है और उसके जीवन की कई परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। इसके अलावा भगवान भैरव की पूजा करने से रोगों से भी छुटकारा मिलता है। कुंडली में मौजूद राहु के दोष भी दूर हो जाते हैं। काल भैरव भगवान के पूजा करने का भूत पिशाच प्रेत जीवन में आने वाली सभी समस्याएं और बाधाएं अपने आप दूर हो जाती हैं। तो आपको बता दें कि पौराणिक कथाओं के मुताबिक कालाष्टमी के दिन ही भोलेनाथ जी भैरव के रूप में प्रकट हुए थे। इस दिन को काल भैरव जन्मोत्सव के रूप में भी मनाया जाता है। मान्यता है कि यदि सच्चे मन से भैरव baba की पूजा की जाए तो बिगड़ते कार्य बन जाते हैं। यही नहीं, भैरव baba की कृपा से आपकी पूजा करने वाले जातकों की किसी भी भूत या पिशाच का दोष नहीं लगता है। लेकिन ध्यान रखें कि भैरव baba की पूजा करते समय मन में किसी भी तरह की छल कपट नहीं होनी चाहिए। अब समझिए कि कालाष्टमी पूजा का शुभ मुहूर्त किसे माना गया है। तो ये काल अष्टमी का शुभ मुहूर्त आरंभ होता है दो जून रात्रि बारह बजकर पचास मिनट से और ये ख़त्म होता है तीन जून रात्रि एक बजकर बारह मिनट पर। तो ये इसकी शुभ मुहूर्त की घड़ी है। इसके अलावा इसकी पूजा विधि क्या होनी चाहिए ये भी समझ लीजिए। तो कालाष्टमी के दिन सबसे पहले प्रातःकाल के दिन स्नान करके साफ सुथरे वस्त्र को धारण कर लें। इसके बाद मंदिर में भगवान भैरव की प्रतिमा या तस्वीर स्थापित करें। अब पूरे दिन व्रत रखें। रात के समय धूप, काले तिल, उड़द दीप चढ़ाएं। आखिर में काल भैरव की आरती के साथ पूजा को समापन करें। कालाष्टमी का व्रत खोले तो अपने हाथ से बने पकवान का कुत्ते को सबसे पहले भोग लगाएं। कुत्ते को खाना खिलाने से भैरव की विशेष कृपा प्राप्त हो जाती है, ऐसी मान्यता है। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी खास जानकारी। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी तमाम जानकारी के लिए हमसे जुड़े रहिएगा। फिलहाल के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।